नमस्कार। आपने देखा होगा यार, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि कम मेहनत में ज्यादा पैसा कमा लेते हैं। उसको आप यूं कह सकते हो कि स्मार्ट लोग फ्री के फ्री रहते हैं। आप देखते हो यार वो फ्री रहता है यार, कुछ काम भी नहीं करता और अच्छी गाड़ी मेंटेन करता है, अच्छा घर मेंटेन करता है, सब कुछ मेंटेन करता है। कैसे? और आप सोचते हो कि यार मैं दिन रात मेहनत करता हूं फिर भी मैं इतने पैसे नहीं कमा सकता हूं। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं बिल्कुल डेफिनेटली जो कम पैसे में मोर मनी अर्न कर लेते हैं। आखिर कैसे? आखिर ये लोग कौन होते हैं? क्या ये लोग कोई उटपटांग कार्य करते हैं? क्या कोई लोग गलत कार्य करते हैं? क्या कोई ये लोग चोरी डकारी करते हैं? या फिर कोई लूट वगैरह करते हैं? नहीं, ये भी लोग सामान्य हैं, आपकी तरह ही हैं, लेकिन ये वर्क थोड़ा डिफरेंट तरीके से करते हैं, आपसे डिफरेंट तरीके से काम करते हैं। ये भी मेहनत करते हैं, लेकिन इनकी सोच क्या होती है? कम मेहनत में ये ज्यादा पैसे कमा लेते हैं। ये अपना दिमाग, अपना ब्रेन यूज करते हैं। इनको आप स्मार्ट लोग भी कह सकते हैं। तो आखिर कम मेहनत में ज्यादा पैसे कैसे कमाते हैं लोग? नंबर वन, ऐसे लोग स्ट्रेटेजिक सोच रखते हैं, ऐसे लोग रणनीति से कार्य करते हैं। कोई भी कार्य करते हैं ना, उससे पहले ये सोचते हैं दस बार। उनको पता है कोई भी कार्य स्टार्ट करते हैं, ये कार्य कैसे करना है, कैसे ये कार्य किया जा सकता है, इस कार्य में किस किस की मदद लेनी होगी, इस कार्य में कितने पैसे लगेंगे, अगर ये कार्य सक्सेस नहीं हुआ तो कितना नुकसान होगा और इस कार्य में करने में कितना समय लगेगा। ये मतलब पूरी तरीके से रणनीति बनाकर उस कार्य को करते हैं। स्ट्रेटेजिक सोच रख के वो कार्य करते हैं। ये नहीं है कि बस कोई कार्य हाथ में लिया तो बस करना है, बस जा रहे हैं, न तो उसकी रणनीति है, न कितने समय में पूरा करना है, न कितना पैसा लगेगा और न कितना उसमें मैन पावर लगेगा, ये सब सोच नहीं सोचते हैं दूसरे लोग। लेकिन जो स्मार्ट लोग होते हैं ना, वो जो कम पे जो कम मेहनत में ज्यादा पैसे कमाने वाले होते हैं ना, ये बिल्कुल स्ट्रेटेजी से साथ चलते हैं, हर चीज सोच विचार कर कदम रखते हैं। उनको पता है कि हमारा एक एक सेकंड इंपॉर्टेंट है, वो बिल्कुल रणनीति बनाकर कार्य करते हैं। तो ये तो ये जो स्मार्ट लोग होते हैं ना, ये क्या करते हैं, किसी कार्य को करने से पहले पूरी स्ट्रेटेजी बनाते हैं, स्ट्रेटेजी के साथ में कार्य करते हैं, बिना स्ट्रेटेजी के कार्य नहीं करते। ये जल्दबाजी में कभी फैसले नहीं लेते और जल्दबाजी में कोई कार्य नहीं करते। जो कम मेहनत में ज्यादा पैसे कमाने वाले होते हैं ना, वो किसी भी कार्य को तुरंत फुरंत में नहीं करते, जल्दबाजी में नहीं करते, और कोई भी फैसला, कोई भी डिसीजन लेना हो तो जल्दबाजी में नहीं लेते। इनको पता है कि अपन कोई कार्य हाथ में ले रहे हैं, एनी वर्क कोई अगर हाथ में लिया है तो उसको कैसे करना है। अगर वो किसी कार्य में जल्दबाजी करेंगे, उनको पता है अगर अपन कार्य में जल्दबाजी की तो वो कार्य डिस्टर्ब हो सकता है, उस कार्य में जो पैसा लगा है वो पैसे का लॉस हो सकता है, उस कार्य में जो मेन पावर का जो लगा है मेन पावर, उस मेन पावर का लॉस हो सकता है और उस कार्य में अपना समय वेस्ट हो सकता है। इसलिए वो कोई भी डिसीजन लेते हैं तो सोच विचार समझ कर लेते हैं, दस बार सोचते हैं, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेते और उस कार्य को जब एक बार स्टार्ट करते हैं तो जल्दबाजी में पूरा नहीं करते। हर कार्य को बड़ा धीरे धीरे और सोच समझ कर स्ट्रेटेजी से और बिल्कुल दिमाग लगा करते, जल्दबाजी तो वो बिल्कुल नहीं करते। इसीलिए लोग कम मेहनत में ज्यादा पैसा कमा लेते हैं, अपन से भी ज्यादा पैसा कमा लेते हैं। फिर अपन देखते हैं कि यार इन्होंने ज्यादा पैसे कैसे कमा लिए कम मेहनत में। इस वजह से ये लोग अपडेटेड रहते हैं। ध्यान रखना, ये लोग कोई भी कार्य हाथ में लेते हैं तो हर चीज का नॉलेज रखते हैं। देश दुनिया अपने आसपास क्या हो रहा है, क्या बदल रहा है, क्या नया आ रहा है, बिल्कुल ये अपडेटेड रहते हैं। जैसे कोई सूचना आती है, जैसे कोई नया आता है, ये उसको पकड़ लेते हैं। ये पुराने डर्रे पर नहीं चलते, ये हर चीज का नॉलेज रखते हैं, अपने आसपास का नॉलेज रखते हैं, अपने कंपटीटर का नॉलेज रखते हैं, देश दुनिया का नॉलेज रखते हैं। कोई कार्य कर रहे हैं और तुरंत उनको लगता है कि यह चीज नहीं आई यार, वो नई चीज को पकड़ लेते हैं। इनको पता है कि अगर हम अपडेटेड नहीं रहेंगे तो हम जमाने से पीछे चले जाएंगे और जमाना हमसे आगे निकल जाएगा। ये जमाने के साथ साथ चलते हैं। कोई भी नई चीज आ रही है तो ये तुरंत सीखते हैं और नई चीज को सीखते सीखते उसको अपने अंदर इंप्लीमेंट कर लेते हैं। तो ये पुराने डर्रे पर नहीं चलते हैं, ये हर अपने स्थिति के अनुसार ढल जाते हैं और ये हर चीज अपडेट रखते हैं, अपने दिल दिमाग और अपने आसपास हर चीज को अपडेटेड रखते हैं। इसीलिए ये लोग कम मेहनत में ज्यादा पैसे कमा लेते हैं। ये हर कार्य में प्राथमिकता तय करते हैं। इनको पता है कोई भी कार्य हाथ में लेते हैं ना तो न तो ये जल्दी करते हैं न देर करते हैं, उस कार्य को बिल्कुल टाइम पर करते हैं और बिल्कुल व्यवस्थित करते हैं। इनके पास हर चीज का समय होता है, समाज के लिए समय होता है, दोस्त के लिए समय होता है, अपने परिवार के लिए समय होता है और ये अपने खुद के लिए भी समय निकालते हैं। इनको पता है कि कौन सी चीज किस वक्त करनी है। ये अपना समय का मैनेजमेंट बिल्कुल व्यवस्थित तरीके से करते हैं। ये स्मार्ट लोग, इनको पता है कि कोई कार्य हाथ में ले रहे तो इनको किस वक्त में पूरा करना है और इसमें कितना समय लगेगा और अपन को कितना इसमें दिमाग लगाकर कार्य करना है, ये स्मार्ट लोग करते हैं। इसीलिए ये कम मेहनत में ज्यादा पैसे कमा लेते हैं। आपने देखे बड़े बड़े लोग होते हैं, उनके पास में भी चौबीस घंटे ही होते हैं और आपके पास में भी चौबीस घंटे ही होते हैं, लेकिन वो करोड़ों रुपए कमा लेते हैं और आप बिल्कुल पैसे कम पैसे कमा पाते हो। कैसे? क्योंकि वो समय का प्रबंधन बिल्कुल सही तरीके से करते हैं। कोई भी कार्य हाथ में लेते हैं तो उसकी प्राथमिकता सही तरीके से तय करते हैं कि उसको किसी भी कार्य को किस समय में तय करना है, कितने समय में पूरा करना है, उसमें कितना समय लगेगा, ये सब उनके पास दिमाग में रहता है। इसलिए आप भी जब भी कोई कार्य स्टार्ट करो ना तो उसका सोच समझ कर देखना इसमें कितना समय लगेगा और इसमें कितना मैन पावर लग सकता है, इसमें कितना पैसा लग सकता है, हर चीज को प्राथमिकता से तय करें। ये लोग कार्य करने का सही तरीका चुनते हैं। इन लोगों के पास क्या होता है, ये कोई भी कार्य हाथ में लेते हैं ना, तो सबसे पहले देखते हैं कि इस कार्य को करना कैसे है, मैं इस कार्य में कहां तक पूरा कर पाऊंगा और मैं इस कार्य में मुझे किन किन लोगों की मदद लेनी होगी, मुझे इस कार्य में कितना दिमाग लगाना होगा, मुझे इस कार्य में कितना पैसा लगाना होगा, मुझे इस कार्य में कितना मैन पावर लगाना होगा, कितना टाइम जाएगा। ये लोग कार्य करने का सही तरीका चुनते हैं, उस कार्य को सही तरीके से, बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से उस कार्य को करते हैं। अपन तो क्या है, दूसरे लोग क्या करते हैं, ज्यादा मेहनत करने वाले क्या करते हैं, कोई कार्य हाथ में ले लिया, बस उस कार्य को करते जाना, करते दिमाग नहीं लगाना, बस मेहनत ठोकते जाना। मेहनत से नहीं होता, साथ में आपको स्मार्ट वर्क भी रखना होगा। किस कार्य को किस स्ट्रेटेजी से करना है और किस तरीके से करना है, ये आपको सीखना होगा। तो ये कम मेहनत में ज़्यादा पैसे कमाने वाले लोग होते हैं ना, ये इन पांच तरीकों से ये कम मेहनत में ज़्यादा पैसे कमा लेते हैं।